Hello everyone, myself Khan Yasmin from Global Teachers Academy. आज हम डिस्कस करेंगे आपकी UGC NET Home Science की यूनिट एट Family Studies का सिलेबस। देखिए, जब आप Family Studies की बात करते हैं तो इसमें कुछ पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं जो आप लोगों को ध्यान रखनी है। सबसे पहली बात कि डायनेमिक्स ऑफ मैरिजेस, ठीक है, और उसकी फैमिली रिलेशनशिप्स की बात करेंगे कि कितने लोग जो होते हैं वो कपल्ड हैं, कुछ अनकपल्ड हैं, उनके रेशियोज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखने होंगे। फैमिली में उनके रिलेशनशिप जो होता है वो कैसे हैं एक दूसरे के साथ, तो ये चीज़ें आपको Family Studies में डील करनी है। इसके बाद यहाँ पर फैमिली वेलफेयर के लिए जो होता है कौन-कौन से प्रोग्राम्स जो होता है बनाए गए हैं, उन प्रोग्राम्स के में जो होता है बनाने में या उनको जो होता है आगे काम करने में क्या क्या चैलेंजेस मतलब जो होता है इंडिया के सामने आ रहे हैं। फिर उसके बाद रोल इन नेशनल डेवलपमेंट, ये सारी चीज़ें आप इस यूनिट में मतलब प्रिपेयर करेंगे। उसके बाद domestic violence, marital disharmony, conflict, resolution of conflict, ये सारे पॉइंट्स आपको जो होता है ना ध्यान देने होंगे। इसके बाद पेरेंट एजुकेशंस के बारे में आप बात करोगे, पॉजिटिव पेरेंटिंग जो होती है वो क्या होती है, कम्युनिटी एजुकेशन जो होता है वो क्या होता है, फैमिली डिसऑर्गेनाइजेशन का क्या इम्पैक्ट जो होता है वो बच्चे की लाइफ पे जो होता है वो पड़ता है, सिंगल पेरेंट फैमिली जो होती है और उसके जो बच्चे होते हैं उस पर क्या इम्पैक्ट होता है, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर मतलब इसकी कॉजेज़, इसके इफ़ेक्ट्स, दोनों चीज़ें आपको जो होती है ध्यान रखने होंगे। इसके बाद हम बात करेंगे कि Family Studies, family in crisis, family therapy, मतलब इनिशिएटिव फॉर चाइल्ड डेवलपमेंट, ये सारी चीज़ें आप जो होते हैं यहाँ पर कवर अप करोगे। तो किस किस अगर कोई कहीं पे फैमिली डिसऑर्गेनाइजेशन का केस है या डोमेस्टिक वायलेंस का केस है तो उनकी काउंसलिंग जो होती है वो कैसे की जाएगी, यानी उनकी गाइडेंस, उनकी काउंसलिंग और मतलब जो होती है उनके मतलब अक्रॉस लाइफ स्पैन उसको जो होता है केयर गिवर्स जो होता है वो कैसे होने चाहिए, ये सब।